शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कुछुरू बेटा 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 न अपली नाष्टे लगा देतो हम ठीकिवेता बेटा बेटा नाष्टे लगा देतो हम ठीकी बेटा अरे वाँ, आज आलू के पराठे बनाए तुमने आपको पसंद है ना आलू के पराठे, इसे आज मेने सुबा उठकी बना लिया था कितना ख्याल रखते है बेटा तुमेरा? अब आपका ख्याल नहीं रखोंगा तो किसका ख्याल रखोंगा? चली जल्दी से नाष्ता कर लेता है फिर वो सरीता अंटी के आँ जाना है साथसंग के लिए नहीं तो फिर देर हो जाएगी असुन मेरी शाल भी रख लेना हाँ मैन जाने का मन तो है पर क्या है कि आपको जाना ताप जा सती है नहीं नहीं अब इसे अकले चोड़ के कैसे जाओंगी अगली बार जब गुरुजी आएगे ना तब हम उनका सथसंग दो बारा सुन लेंगे ठीक है अचा अब मैं गाड़ी निकालता हूँ आप तक बात करिया हाँ आज कलकरण के कहा सराव लड़किया इन सब में बिजी रहते और आपको बेटा सच में ही रा है अब इसके शादी के बारे में क्या सोचा है एक दो बार बात करनी चाही थी मैंने तो कहता है मा जो हमें समझे हमारे पूजा पाट की जो दिन चरिया है उसको समझे ऐसी अब इस जमाने में ऐसी लड़की चाहिए अब इस जमाने में ऐसी लड़की कहां से मिलेगी सरिता है ना दिदी हमारे सच्संग की है पूजा नाम है उसका उसके मा पापा हमेशा आते हमारे यहां सच्संग में अच्छा पापा हमेशा आते हमारे यहां सच्संग में अच् कर दो दिदी जी अरे बहन जी सरिता जी ने आपके परिवार की इतनी तारीफ की कि कि हम तुरंथ ही आगए जरा भी इंतजार नहीं किया यह अपने बहुत अच्छा किया भाई सब विष्टे की बातों में देर होनी भी नहीं चाहिए अरे दी पहले स्याम उको तो बुलाईया अरे हाँ हाँ महमाना आए थे ना तु चाय बना रहा है शाम बेटा चाय बन गई आजाओ जी शाम बेटा ये पूजा के माता पिता हैं पेर्चोग जुब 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 चीयो जितना सुना था उससे भी कई ज्यादा संस्कारी है आपका बेटा मुझे लगता है बच्चों को थोड़ी बात करने देना चाहिए हाँ बिल्कुल शाम बेटा पुजा को घर दिखाओ जी आईए कि अए आप टाय लीजितना था रखेशी नाच भीजिए आईए आप इतना शर्मा क्यों रहें एसी बात नहीं है वो क्या है कि मनलब पहली बार किसी नड़की के इतने करिब खड़ा हुआ यह नहीं है क्या बोल। दरजल मैंने कभी किसी लड़की से ऐसे पतक नहीं किया है तो तो अम शच्छ में बहुत भोले हैं वैसे आपको चाय बनानी बी आती है हां चाय किया हमें तो खाना भी बना लेता हूं और घरके सारे काम कर लेता हूं मैं तो यहाँ? हाँ छलो अच्छा है, मुझे भी टेंशन नहीं होगी मुझे ना घर के काम करना बिल्कुल पसंद नहीं है पर पापा चाहते हैं कि मैं शादी करके सेटल जाओ बहुत परिशान रहते हैं वो बहुत रोक टोक करते हैं मुझे कि यहाँ मत जाओ, वहाँ मत जाओ, रात देर तक गर से बाहर मत रहो जादा पैसे मत खर्च करो तो मैं भी चाहते हूं कि चाहदी करके किसी दूसरे के घर चली जाओंगी तो शायद इन रोक टोक से छुटकारा मिल जाएगा वैसे आप तो मुझे पर इतनी रोक टोक नहीं लगाएंगे ना? नहीं, बिलकुल नहीं आप यहाँ आएंगी अगर आती हैं आप तो तो आपका ख्याल रखना या आपका देखभाग करना अमारा एक करतब होगा जुग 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 जीव बेटा और अब जाओ, बहुत तुम्हारा एंतजार कर रहे होगी जी पूजा जी पूजा जी यह लीजे मैंने आपके लिए गर्मा गर्म खाना बनाया है खाई और बते ही कैसा बनाया यह वह? लीजे? मैंने अपने हाथों से बनाया है आपके लिए लीजे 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 अच्छी बनिये ना आपको पता है मेरी मम्मी को भी मेरे हाथ का खाना बहुत पसंद है अच्छा सुनिये कल जो आपको कपडे पहनने ना तो आप निकाल के रख दीजेगा तो मैं सोने से पहले सब आरन करके रख दूँगा ठीक है तो क्या है कल सुबह मुझे अफिस के लिए जल्दी निकलना है तो कहीं देर न हो जाए है ना मतलब हम साथ नहीं सुएंगे साथ में? साथ में? अठे इलीचे चलिए मैं किचन साफ करके आता हूं और किसी चीज की जोरवत पड़े तुम मुझे आवाज दे दीजेगा तो क्या है? क्या है? क्या है अरे यार घर से निकलने के चकर में कहां फस गई मैं मैंने तो पती मांगा था अरे ये पती के रूप में पत्नी जैसा फील क्यों दे रहा है अरे अच्छा वाप जल्दी उड़ गए आईए लीजे प्रशाद ले लीजे अरे रूको क्या है पहू? तुम बिना सनान के यह बाहर आ गई? चलो जाओ सनान करके आओ भगवान का दीपक जलाओ उसके बाद हम नाष्टा करेंगे चलो जाओ यहां से कुम चलो जाओ कर दीड़ अरुश टीड़ प्रॉश प्रज्ट करने दिए दिए टो आज़ारी हुए तो रख भी बहु आती फिर हम चलते हैं हम प्रख आज़ा जा रहे हैं तुम भी तयारो जाना है सथ्थंग मैं हा वहां पर तुमारे गरवाले बहाने वाले हैं तो मिलना भी हो जाएगा, और प्रावचन भी सुन लेंगे. पुयाजी, आप नाष्टा कर लीजे, ने तो फिर देर हो जाएगे मैं सत्संग के लिए. इसी क्या हुआ? मैं देखता हूं. पुयाजी, क्या हुआ आपको? ऐसे हुआ अचानक उठके आगई, नाष्टा भी ने क्या मैंनीत ने प्यार से बनाया था आपके लिए. चुब, इस अब क्या है? तुम मेरे पती हो या पत्नी? जब देखो, खाना खालो, किचिन साफ कर देता हूं, आपके कपड़े प्रेस कर देता हूं, शादी करके आई हूं मैं यहां और तुम मुझे लिजाना चाहते हो, अब मैं अब मैं अनीमॉन पे जाने की बजायत, जाकर प्रावचन सुनूंगी क्या? मैं तो बस आपका ख्याल रख रहा था मैं, कोई ज़रूरत नहीं है मेरा ख्याल रखनेगा, जिस चीज का ख्याल आपको रखना चाहिए, उसका ख्याल तो आपसे रखा नहीं ला रहा है, अच्छा ठीक है, आप एक इतना गुसा मत करिए, आप शान्त हो जाईए, आप मैं करता हो, मैं मम्मी से कह देता हो, कि आपकी तबियर ठीक नहीं है, आप सच्छा नहीं आप आपाईगी, आपको जो करना है आप करिए, आपको जो करेए, करिए मेरा धिमाग खराब मत करिए, ठीक यहाँ आप शाद हो जाए, आप बैढ जाए यहाँ, मैं जल्दी सच्छा आपके लाटा हो, ठीक है? क्या सोचा था, और यहाँ हो गया यहाँ? ओर अज़ा कि अपने मुज़िक क्यो बंद कर दिया? अभी मुझे आदे गंटे और अरोबिक्स करना था ना? यह अज़ा लगा रखा है भू? हाँ? और अर इस तरह के कपड़ पहने तुमने? क्या हुआ? क्या से कपड़े? और माजी से नाच नहीं कहते हैं, इसे अरुबिक्स कहते हैं अब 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 चलिए, मैं आपसे बात करते हैं, मैं समझा देखो मैं यह क्या कर रहे हो तुम? हटो! चाची, चाची, आप भी ना? आप, जये, कुछ काम था? क्ये? क्या करते हैं, मैं आप जये आपके लिए आप लोग आए और बिना परशाद ली वापस आगे अरे यह सरीता भी ना, थन्यवाद कहना उसे जये, मिटा, अब तुम जाओ, बहुत रात हो गई है, ना? सभाल के जाए ठीके चाची, फिर श्याम भीया ठीके, चली क्या थरीका है? हाँ, नई नवेली दुलहन ऐसे कपड़े पहंती अपने ससुराल में, क्यों? क्या बुरा है इन कपड़ो में? और वैसे भी आपके हां नई नवेली दुलहन को हनीमून की बजाए सत्संग चलने के लिए पूछले का भी रिवास तो नहीं होगा नाजी? और रैसे दिन आप मुझे अरविक्स करने को बिलकुल मन नहीं कर रहा है मैं यहां से चली ही जाती हूँ वैटा वैटा समझा बहु को ना समझोना अलग बात होती है और बत्तमीजी करना अलग मैं बात करता हूँ क्या अच्य दिन यार यह घर तो मेरे माबाप के घर से भी जादा गया गुजरा है मेरा पती पती नहीं घर की ग्रेनी बना हुआ है जो अब देखो घर के काम करता रहता है यार और जो बचा हुआ टाइम होता है उसमें पूजा बाट ऐसा लगता है जिसे उसमें से शादी तो कर लिया पर उसको पता ही नहीं कि अपनी बीवी को खुश कैसे रखना है अरे लोग या मरते है कि मुलका पती धर के कामों में हाथ बटाए तेरा तो सब बिन्भूले करता है तुझे तो खुश रहना चाहिए खुश? अरे काम के साथ साथ उसको ये भी तो पता होना चाहिए कि बीवी को कैसे खुश रखते है ऐसा लगते है जैसे उसे कुछ पता ही नहीं है यार हाँ फस गई हूँ मैं उसे पता नहीं पर तुझे तो पता है ना तू कदम बढ़ा ना देखना तुरान तेरी बाहों में आजाएगा कहां चली गई Pooja जी पुझा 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 जी आप आप अंदे रहेंगे या पुझा जी पुझा जी यह पर यह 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 सब क्या है वजह अच्छी लग रही है काफी आपके लिए आपके लिए आप पी ली जाना तो ठंती हो जाएगी चलिए पूजादी यह सब क्या करनी है आप यह सब आपको छोभा नहीं देता है मतलब बीवी हूँ तुम्हारी में तुम्हारे सथ यह सब नहीं करूंगी तो किसके साथ करूंगी यह आप किसी के साथ भी नहीं करेंगी यह सब किसी के साथ भी नहीं करेंगी तुम्हारी मेरे क्याने का मतलब है कि मैं आपको इतने इज़त से देख आपको कितना सम्मान करता हूं पूजाजी यह पाप मुझसे नहीं हो पाएगा पूजाजी प्लीज यह हुआ हैं अब मेरे लिए लिए देख का रूम्ह थैं जिसे बढ़वान ने मेरे लिए बनाया है मैं तो आपके जिंदेगी पर सेवा करना चाथा हूं आपकी पूजा करना चाताों भी यह सब आप मुझसे मत कर है यह सब महींहाएगा छी मुझे मापकर जी प्रीज मैं यह नहीं कर पहूँगा यह क्या देख रहे हम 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 ऐसी कौनसे प्या सदूरी रहे थी कि जिसको बजाने के लिए दोएगा सारा लिया जा रहे है अरे अरे आप तो बुरा मानगी अरे हम तो मजाग केर रहे थे हम तो आपके शुब चिंटाग है एक हमको मिलेगा एक सिग्रेट आपका यह यह बाली चलिये आपको हमे तो सब कुछ चलता है बहुत-बहुत हरनेबादभाविजा प्रणती शुथता है यह ले चिप एक बाद बताएं भाविजी आपको हमारे शाम भया है ना बहुत भोले है है ना? धोले नहीं एक नंबर के एडियट है वो पता नहीं जो शादी ही क्यों करते हैं क्या ना बाभी जी? मुझे लगता है श्याम भैने आपके नाम को ना वाज सीरसिल लेलिया जिंदगी ही वरो पूजा करते रहे और शादी के बाद भी वी की सिरफ और इस संस्कारी घर में आप पूरी जिंदगी कैसे रहेगी? वो भी तेगी बनकर नहीं रहूंगे मैं मैंने जिंदगी ऐसे जीने के लिए शादी थोड़ी किये नहीं रहेंगे पक्का तो फेर का करोगी? निकल जाओंगी अच्छा ड्रुश करें क्यों बेनो क्वरा पुजा जी, आप जए यह स्नान कर लेजे ना, वो काफी देर हो गई है इसलिए नहीं नहीं ना मुझे अभी, मेरा मन नहीं कर रहा है और नाश्ता बन गया है अगर बन गया है तो लगा दो ना प्लीज बहु, हमारे घर में बिना स्नान किये और भगवान का दीपक जलाए बिना कोई नाश्ता नहीं करता है बताया था ना तुम्हें मुझे इन सब की आदत नहीं है मेरा जब मन करेगा, जो मन करेगा मैं वो करूँ यह क्या बत्तमीजी है बहु, हमारे घर के यह उसूल है और बहु होने के नाते तुम्हें इने मानना पड़ेगा, बहु आपको आज यादा आ रहा है क्या कि मैं आपकी बहु हूँ जब सारी रात आपका बेटा आपके पैर दबाता रहता है, आपके लिए खाना बनाता रहता है, तब आपको याद महीं याता कि मैं आपके बहु हूँ बीवी का सुख मुझे मिला नहीं और आपको बहु के सारी सुख चाहिए, वाँ जब गोलिए जब आप गलत बात कर रहे हैं, जो मेरे साथ हो रहा है ना मैं वही बोल रही हूँ और आपको जादा बुरा लग रहे हैं तो आप प्लीज जा कर मेरे लिए नाष्ता लगा दीजें इतने रात हो गई, पता नहीं असे बिना बताए कहां चली गई इतना भी ध्यान नहीं दे सकता तू बहुकी अरे देता तो हूँ अब क्या करो फोन ही नहीं उठा रही है तो वो आफिस आने के बाद ट्राई कर रहा हूँ कोई जवाब ही नहीं है पता नहीं आखिरे लड़की चाहती क्या है आप ती देर लगा दिया आपने आप ठीक है? अरे हां मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ अब आज बहुत टाइम बाद मैंने बहुत नहीं किया और यह सब सर्फ जय की वज़ेस हुआ है अरे जय जी शुक्रिया आपका बॉत बहुत बहुत इतने टाइम बाद पुझा जी को इतना अच्छा फील कर आया हुआ हुआ तो गॉट युर इंपसिबल मैं अच्छा मभी आप फिर हम भी चलते है हाँ ठीक है चली अच्छा मेरे पास भी है सासुमा और मैं चांती हुआ इतनी राथ को ऐसे कपड़े पहन के किसी परायमर्ग के साथ उसकी गाड़ी में जिपक के बैठके कोई धर पे आता है क्या परायमर्ग अरे वो तो अपके स्थिता का बेटा है ना इस ही साफ़ात अब मेरा तेरावा अना तासुमा अबहो मैं बस अरे मुमी जी पुजा जी अफजय अधर जाई करें मैं बात करते ममी जी पूजा जी थोड़े अलग सोभाव की है हमें उन्हें सम्झाना पड़ेंगा अब क्यों टेंशन लिए आप यह आराम करी मैं समसमाल हूंगा किसका मेसेज है कि अच्छी तुम सूजाना वैसे भी तुम्हारे लिए तो रात सर्फ सोने के लिए होती है ना पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो रात में बाहर मजे लेने जाते हैं मेरे दोस्का मेसेज आया है और बाहर से बात कर आते हैं कि आप जब से हमारे पॉडोस में आया है भावी जी रात को टिरेट पीने एक पाल मुर्ण तो में मिलिया एक बात हमारे समझ में अभी तरह नहीं आई भावी वो तो आप एकदम होड और एकदम मस्त है बाटो हमारे श्याम भया को आपको दे के कुछ फ्स पिल कियो नहीं आता है वह तो बहुत कुछ होता है तभी तो दिनराथ पुजा करते हैं वह अमारी रैसे आप फिलट कर रहे हैं कैम अ उसे नहीं यह फिलट तो हम करें घख बावी और हम और भी बहुत कुछ कर सकते हैं बस अगर आपके इजादत हो ना बस अच्छे घर के लड़के दूसरों की बहु के साथ ये सब नहीं करते अगर तु सरीता का बेटा नहीं होता ना तो इससे जादा सजा देती तुझे अब निकल जाए या से और दुबारा कभी दिखना मत समझा तू अब तक लग रहा था तुम बच्ची हो तुम्हारी नादानियों को मैं माफ कर रही थी पर अब नहीं तुझ चल अंदर मेरे साथी अब लग रहे चोड़ी अरे अब ममी क्या हुआ ये ना अपनी बीबी से पुछ इतनी रात को बाहर उस जै के साथ क्या कर रही थी अरी तो क्या हो गया अगर दो मिनट बात कर ली पूरा दिन तो मैं घर पर ही पड़ी रहती हूँ तो मिनट के लिए बाहर गी ती और जै भी वही था तो तो मिनट बाते हो गई अच्छा और सिग्रेट भी यो ही शुरू हो गई क्यों सिग्रेट पुजा जी आप और मैंने आज तक कभी नहीं पिया और आप है की मदद तो इस पाद का इतना भड़ा बवाल मचाने की क्या जरूरत है बवाल सुन बहू हमारे खांदान के कुछ उसूल है आज तक किसी ने ऐसी हरकत ना कभी की है ना कभी करेगा समझी तू ऊजो मौय कि बजस्या हमौ। जए हमौ हम पुक बजस्टियू अब बाहर ही खड़े रोगे या अंदर भी आओगे क्या बात है भावी जी एक दम अचानक से बुलाया अपने गार में कोई नहीं क्या अगर अगर अंटीना देख लिया ना भावी तो रात के दरा थपड़ खाना पड़ जाएगा अगर कोई नहीं है तभी तो बुलाया है और कल की बाद जो अधियूर ही रह गई थी वो भी तो पूरी करनी है क्या बात है भावी जी मतलब आप तो एक्टम अलाई अवतार में यह आपकी कोई चालतों नहीं है न वो पॉंगा अपंडी से पीछा चोड़ाने की आज तो बड़ी देर हो गई वेटा खाना भी बनाना है अभी मुझे यह अधा सब्सक्राइब को यह लाउना न भूग लग लग रही तो जैन न खाना ओडर कर लिया बहुत टेस्टी है आयां अभी ठाइए ने मेरे बरसो के तपस्यान को भंग कर दिया तुने? हँ? मेरे घर में मासा हारी खाना लेका ही! rawrwaaya, rawrwaaya वे कया तुने? Pooja giy ऐसाब क्या है? आपने कभी बताय नहीं कि आप एसाब खाती है बताया नहीं कुछकी आपने कभी पूछा ही नहीं यह ना करो, गो ना करो, आपसे बंद कम्रे में तो कुछ होता ही नहीं है, तुम्हें काम करो, मेरी एक तश्वीर बनाओ और उसको अपने कम्रे में लगा लो, और बिन रात उसकी पूजा कीजे, क्योंकि मैं आपकी बीवी तो हूँ नहीं, पीवी हूँ देवी, तुम करिये और मुझे टाइवोज दिला दीजे, जाते जाते श्यांग की प्रोपर्टी के आधा इसना मेरे नाम करा देना, अपको पता है आप क्या बात करिये, टाइवोज शेयर ये, क्या बोल रही है आप, मैं वही बोल रही हूँ जो आपने सुना, अगर आपने मुझे तला हाथ लगाया है और जब भी मैं इसको हाथ लगाने की कोशिश करती हूँ, हरे नहीं, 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 आप तो मेरे लिए देवी समान हैं, मैं बहुत परिशान हो चुकी हूँ इससे, तो आप भी पताईए क्या आपका बेटा नामर्द है, जै, तुमें काम करो ये, खाना ल चाहिए होगा सोचने के लिए किए का हाँ सुरिए प्रॉद करते हैं पूजा जी देखे मुझे पता है आपने बाहर जूब कुछ भी कहा है वो सिर्फ गुस्से में कहा है आप कैसे कोई मतलब था नहीं है ना हमने तो शादी किया है अगनी के फेरे लिए आप थोड़ी मुझे छोड़ के चली जाएंगे ऐसे ही मुझे जय centr dire मुझे जय पसंद है और मेरे और जय के बीच में सब हो चुका है सब का मतलब तो तुम समझते ही हो गए ना थ activity शौख क्यों हो अओ तुम ये सब सुनके ये सब तो तुम्हे समझ ही नहीं आता ना मतलब इक पत्नी को क्या चाहिए तुपको पता ही नहीं है मैं तो तुम्हारे लिए देवी हुना तो मुझे तो अपने लिए कुछ न कुछ कर ला ही पड़ेगा देखो तुम इक ताम करो तुपचा पुछे डाइबोस दे दो वन्ना जिंदी की भर ये नामबर्दी पर टैग लेकर घूमोगे और टाइबोस तो में तुमसे लेकर ही रहा हुए लिजे अपने बेटे से इस तलाग के पेपर पर साइन करवा लेना और आप ही अच्छे पढ़ लेना ज्यादा नहीं इसमें उसके हिस्से के आधी प्रॉपर्टी मांगे है जैलिमनी और मना करने का सवाल तो बनता ही नही है वरना क्या मों दिखाएंगे आप अपने सत्संग वाले लोगों को जब उन्हें पता चलेगा कि आपके बेटे में तो मर्दोवाली कोई बात ही नहीं है हलो हाँ नहीं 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 मैं आ रही हूँ हाँ चलिए अभी मैं जा रही हूँ हाँ अज फिर से मेरा नानुच खाने का मूद कर रहा है और आने से पहले ये साइन करवा दीजेगा मुझे कोई बहाना नहीं चाहिए आज वो लड़की हमारे घर और इजज़त की धज़िया उड़ाने पे तुलिये ब्लैकमेल कर रही है हमें तू से तलाग दे और मूमांगी रकम भी परना वो तेरे भोलेपन और आदर का ना मर्दगी बता के समाज में हमें कहीं मुझ दिखाने के लाइक नहीं चोड़ेगी बिटा तो मेरे पास दूसरा कोई उपाय भी तो नहीं है यही करना पड़ेगा इज़त दिया, सम्मान दिया, लेकिन बदले में उस जय के साथ जा क्या रहा है बिटा मेरे दिल में सिर्फ उसके लिए प्यार था लेकिन उसके लिए तो प्यार का कुछ और ही मतलब था इसने कभी मेरे से प्यार किया ही नहीं उसे सिर्फ अपने परिवार से छुटकारा चाहिए था जो से मिल गजय के साथ इस हद तक जा जुक है कि वहां से वापस आने का कोई दूसरा रास्ता ही नहीं है है अज्वान दीया क्या कुछ नही कि आइज़त दिया समान दिया लेकि इस काम काल आपका सांज़ बेटा सब खुछ हार जुका है जिंदिकी में सब कुछ खतम हो चुका है मह मैं क्या मूँ दिखाऊना किבो प्रचने बचा अहर शोonne कुछ नहीं बचा है प्रवारी के तुछाजी तुछारी आपको सम्भाले अपने आपको उपने आपको वहाँ कि अपने आपको अब यहाँ सान्प आपको तो भी दमाश अगड़ा कर देगी अजय हड़ अब मुझे कोई फरक नीपड़ता है ना मेरा कोई पती है ना मेरी कोई सास है कुछ दिने में मैं प्रीवर्ट बंचाऊँगी और जावन करेंगा वहां गूमगी और जो बन करेंगा वहां करूँगी और अब करेंगी इक बात बताई पुझाजी आपक्यो नई जिंदगी में हमारे लिए कोई जगा होगी आपके साथ होते है श्मारने माले में आपके साथ हुटे है श्मारने माले मैं करेंगी थोड़ासा बार थी मैं छोड़ने आगया फिए अरे सासुमा कैसी हो आप आदो चलो पीकर आयो मन करा था तो थोड़ी से पीली मन पे काबू नहीं है न तुम्हारा ओहो फिर से शुरू मत हो ना वैसे भी अब आप मेरी साथ थोड़ी हो अच्छा यह बताओ आपके संस्कारी मेटे ले डाइवर्स पेपर पर साइन किया की नहीं किया यह ले यह क्या है? स्टाइन का इस पे? मैंने अपने बेटे की शादी कर रहे थी यह सोचके कि उसकी जिंदेगी सवर जाएगी एक लड़की आएगी जो उसका खयाल रखेगी उसके साथ प्यार से रहेगी मेरा बेटा तो शादी करना भी नहीं चाता था पर मैंने उसे मनाया ए बुड़िया फिर से चालू मत कर बस तीदे सिदा यह बता तेरे बेटे ने साइन क्यों नहीं किया मेरा बेटा हीरा है हीरा और हीरे की परक सिर्फ जोहरी को होती है तुम जैसे लोगों को नहीं अगर मेरा बेटा तेरे डिवोर्स पेपर को साइन कर देता है तो वो मुह दिखाने के लायक नहीं रहता. और अगर वो दिवोर्स पेपर साइन नहीं करता है, तो तु उसे मुह दिखाने के लायक ही नहीं छोड़ेगी, है न? तस बार एक ही बात कर चुकी हूँ. कहाँ है वो बुला उसे? वो आकर डाइवोस्ट पेपर पर साइन करे शाम शाम माँ? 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 माँ, किस्टे किस्टे किया? मैंने बाहर दिया उसको! मैंने बाहर दिया उसको, वेटा! मैंने बाहर दिया उसको, वेटा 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 उसक पुझा जी पुझा लेती है वहाँ नहीं वह दाएगा नहीं वह दाएगा पुझा पाकपाद अभी माँ पुझा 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 जी पुझा लेती है आई प्र्पको सबस्ददित युझा पुझा जी कर झाल झाल